हे गाइस, student notes में आपका स्वागत है। एडवर्टाइजिंग सीरीज़ की अनदर वीडियो है और अगर आपको पूरी सीरीज़ का लिंक चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Types of Advertising Research के बारे में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, एडवर्टाइजिंग मैनेजमेंट की इस वीडियो सीरीज़ के जितने भी हमने नोट्स बनाए हैं उसकी हमने एक पीडीएफ बुक भी बनाई है। तो अगर आपको ये सारी सीरीज़ अच्छी लगती है और अगर आप इसकी बुक खरीदना चाहते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां आप ये देख सकते हैं कि कैसे आप हमारे इस बुक को ख़रीद सकते हैं। इस बुक को काफ़ी इजी और सिंपल लैंग्वेज में बनाया गया है विद Example, ताकि आप अपने सारे कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर कर सकें। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की ओर। तो मेनली advertising research को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, Research Point of View और Company Point of View. इसकी जो फर्स्ट टाइप है Research Point of View, उसके अंदर ये दो कैटेगरीज आती हैं, Customized Advertising Research और syndicate advertising research. Customize advertising research company तब करती है जब उसे कुछ specific needs को पूरा करना होता है। Example के लिए coca-cola अपना एक न्यू flavor drink लॉन्च करना चाहता है मार्केट में, और वो ये research करना चाहता है कि कस्टमर इस न्यू flavor drink की एडवर्टाइजिंग पे क्या रिएक्ट करेंगे। तो इसमें research या तो company के द्वारा खुद की जाएगी या फिर इसमें company किसी थर्ड पार्टी को हायर करेगी इस एडवर्टाइजिंग पर research करने के लिए, और उसके बाद इन research के रिजल्ट्स को coca-cola company के द्वारा यूज़ किया जाएगा। अब यहाँ पे स्पेसिफिक नीड क्या थी कि न्यू flavor drink लॉन्च करने वाली है coca-cola company, तो उस पर उन्हें देखना था कि कस्टमर्स का रिएक्शन कैसा होगा। तो एक स्पेसिफिक नीड थी न्यू flavor drink के रिगार्डिंग। अब इस पर या तो company खुद से research करेगी या फिर किसी को हायर करेगी कि वो उसके बेस पे ये research करके दे। इस research का जो भी रिजल्ट रहेगा वो सिर्फ coca-cola company यूज़ करेगी, ना कि कोई तीसरी company. तो इसे कहते हैं Customized Advertising Research. इसी के साथ दूसरी है Syndicated advertising research. इस तरह की advertising research किसी इंडिविजुअल रिसर्चर या फिर कंपनीज के थ्रू की जाती है, लेकिन इस तरह की advertising research का जो भी रिजल्ट होता है वो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी अवेलेबल होता है। तो अगर कोई इंटरेस्टेड है ये जानने में कि उस research का क्या रिजल्ट निकला था, तो वो उस research के लिए एक पर्टिकुलर प्राइस पे कर सकता है या फिर फ्री में भी ऐसी research अवेलेबल होती हैं। गवर्नमेंट कई बार ऐसी research करती हैं जिसके रिज़ल्ट ऑनलाइन अवेलेबल होते हैं, आप फ्री में भी ले सकते हैं, और कई बार कई रिसर्चेज ऐसी होती है जिसके लिए आपको एक प्राइस पे करना होता है। Example के लिए एक company है जो कि एक research इशू करती है कि बेस्ट वे कौन सा है एडवर्टाइज़ करने का। तो हर company को ये जानना है कि बेस्ट वे कौन सा होता है और इस पर research हुई है। तो ये research सभी के लिए अवेलेबल है और कोई भी इसे बाय कर सकता है एक पर्टिकुलर प्राइस पे करके।
तो पहली टाइप से हमने देखी Research Point of View, जिसमें हमने दो कैटेगरी स्टडी की, कस्टमाइज्ड और सिंडिकेट। कस्टमाइज में कंपनी एक स्पेसिफिक चीज़ के लिए research करवाती है, या तो खुद से या फिर किसी थर्ड पार्टी से। सिंडिकेट में research की कंपनियां अलग होती हैं या फिर कोई इंडिविजुअल है जो research करना पसंद करते हैं। उस research के रिजल्ट्स या तो आपको फ्री भी अवेलेबल हो सकते हैं, अगर वो कंपनीज चाहती हैं कि ये research मैं फ्री में पब्लिश करना चाहती हूँ तो वो आपको फ्री में अवेलेबल हो जाएंगी। अगर कोई भी कंपनी या इंडिविजुअल उसका प्राइस रखता है तो आपको एक पर्टिकुलर प्राइस पे करने के बाद उस research को आप खरीद सकते हैं। दूसरी टाइप है Company Point of View, जिसमें दो कैटेगरीज हैं, pre test and post test. पहला है प्री टेस्टिंग research. कोई भी प्रोसेस एक आइडिया से स्टार्ट होती है। एक आइडिया को रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए काफ़ी रिस्क शामिल होता है। अब पता नहीं आपका आइडिया रियलिटी में कन्वर्ट हो ना हो, लेकिन उसमें रिसोर्सेज काफ़ी ज़्यादा लगते हैं, इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा होती है, तो काफ़ी एक रिस्क होता है कि अगर आपका आइडिया वर्कआउट नहीं किया तो आपकी सारी इन्वेस्टमेंट, सारे रिसोर्सेज बेकार चले जाएंगे। आधे से ज़्यादा आइडिया इसीलिए फेल हो जाते हैं क्योंकि उसमें क्रिएटिव इश्यूज़ होते हैं। तो कंपनी भी ये चाहती है कि उसके आइडियाज़ उसके टारगेट customers तक या फिर ऑडियंस तक पहुँचें। इसीलिए advertising research का प्री टेस्टिंग फेज़ हेल्प करता है कंपनी की डिटेल स्टडी करने के लिए उसके टारगेट ऑडियंस के बारे में, ताकि वो उन्हें और अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएँ। इससे कंपनी को ये जानने में हेल्प मिलती है कि क्या उनका आइडिया एक्सेप्ट होगा टारगेट मार्केट या फिर customers के द्वारा, या फिर उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। दूसरा है post testing research. Advertising message two way communication होता है। एडवर्टाइज़र कम्युनिकेट करता है अपने customers के साथ, कस्टमर अगेन कम्युनिकेट करते हैं दो तरह से, या तो उस प्रोडक्ट को वो खरीदेंगे तो उसका मतलब उसकी एडवर्टाइजिंग वर्क कर रही है, या फिर वो प्रोडक्ट के रिगार्डिंग अपनी क्वेरीज सेंड करेंगे एडवर्टाइज़र को कंपनीज के through different different portal, website, जहाँ पे भी लिंक अवेलेबल है जहाँ पे वो अपनी क्वेरीज डाल सकते हैं। तो इस तरह से वापस टू वे ये कम्युनिकेशन होता है। ये स्टार्ट होता है जब एडवर्टाइज़र या कंपनी अपनी एडवर्टीजमेंट करती है प्रोडक्ट की, और कंप्लीट होता है जब उन्हें फीडबैक मिलती है अपने कस्टमर से। कंपनी को फीडबैक मिलती है पोस्ट टेस्टिंग research से, जो कि मेज़र करती है एडवर्टाइजिंग की आउटपुट। इस research से कंपनी को ये हेल्प मिलती है कि कंपनी बेटर वे में अंडरस्टैंड कर पाती है कि एडवर्टाइजिंग सक्सेसफुल तरीके से इम्प्लीमेंट हुई है या फिर नहीं। तो advertising research के दो टाइप्स हैं, Research Point of View, Company Point of View. Research Point of View में कस्टमाइज्ड और सिंडिकेट, ये दो टाइप्स हैं। Company Point of View में प्री टेस्टिंग और पोस्ट टेस्टिंग, ये दो कैटेगरीज हैं।
तो वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपकी कोई क्वेरी है इस वीडियो या फिर किसी भी टॉपिक के लिए तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं वहीं पे आपको रिप्लाई करके या फिर अलग से वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.